नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS By Niraj Sir में। जैसा कि NTPC का पेपर आज से स्टार्ट हो रहा है फ़ेज़ टू में, ठीक है। सत्ताईस लाख कैंडिडेट्स इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, टोटल सत्ताईस लाख, ठीक। तो परेशान होने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, बस आपको रेगुलर बेसिस पे प्रैक्टिस करते रहना है। ऐसा नहीं है कि आप एग्जामिनेशन हॉल में पहुँचें तो आप पहले से ही मूड बना लें कि हमें सौ में सौ अटैम्प्ट करना ही करना है। अपने फेज के हिसाब से यानी शिफ्ट के हिसाब से पेपर को अटेंड करें। जितने क्वेश्चंस आपको बखूबी आते हैं पहले उन्हें सॉल्व करें। यानी कहने का तात्पर्य ये है कि सौ क्वेश्चंस को आपको पहले हल्के में जाना है, ठीक है, देखते रहना है, सीरियसली नहीं लेना है। जो क्वेश्चंस आपसे एकदम लग जा रहे हैं उन्हें सबसे पहले सॉल्व करें, क्योंकि one by third minus marking का प्रावधान है, तो इससे बचने के लिए आपको सरसरी निगाह में पूरा पेपर सॉल्व करना है, ठीक है। सरसरी निगाह में एक बार पेपर सॉल्व करने पे सौ क्वेश्चंस में हमें लग रहा है पचास से पचपन क्वेश्चंस आपके सही हो जाएंगे। उसके बाद आपको लगभग पचास से पचपन क्वेश्चन सॉल्व करने में एक घंटे का समय लग जाएगा, यानी तीस मिनट फिर भी बचता है। तीस मिनट में आप रिकॉल करें, ठीक है, फिर से देखें, और फिर से देखने में हमें लग रहा है बारह से पंद्रह क्वेश्चन आप बढ़िया से सॉल्व कर सकते हैं तीस मिनट में। तो तीस मिनट में अगर पंद्रह क्वेश्चन और सॉल्व कर ले गए और इधर साठ मिनट में आपने पचास क्वेश्चन सॉल्व किया, तो पैंसठ क्वेश्चन आपके एग्जैक्ट सही हो गए, ठीक है। और अगर पैंसठ क्वेश्चन आपके एग्जैक्ट सही हो गए, माइनस मार्किंग नहीं है इसमें, तो फिर आपको नॉर्मलाइजेशन में बहुत बढ़िया बेनिफिट मिलता है। नॉर्मलाइजेशन में कम से कम आपको यहाँ पंद्रह से बीस अंकों का प्रावधान है नॉर्मलाइजेशन में, ठीक है। अगर माइनस मार्किंग आपकी कम जा रही है तो आपको नॉर्मलाइजेशन में ज़्यादा अंक मिलेंगे। अगर नॉर्मलाइजेशन में आपको कम अंक मिल रहा है, इसके कहने का तात्पर्य ये है कि आपने माइनस मार्किंग खूब अच्छे ढंग से अचीव की है, तो इसलिए माइनस मार्किंग से बचें। पेपर को पहले हल्के में सॉल्व करें, यानी राउंड फिगर में सॉल्व करें। जितने क्वेश्चंस आपको सही आ रहे हैं उन्हें सॉल्व करने की चेष्टा करें। उसके बाद आप फाइनली उन क्वेश्चंस को टच करें जो आपको लेंदी लग रहे थे, ठीक है। कई बार क्वेश्चंस लेंदी तो होता है लेकिन सॉल्यूशन उसका बहुत सही होता है, उन्हें भी सॉल्व करने की कोशिश करें। लेकिन हाँ, किसी भी प्रश्न पे आपको एक्स्ट्रा टाइम नहीं देना है, किसी भी प्रश्न पे आपको एक्स्ट्रा टाइम नहीं देना है। खास बात यह है कि फेज़ वन का पेपर कंप्लीट हो गया है, उसकी पीडीएफ फाइल्स आ गई हैं, साथ ही साथ उनके सॉल्यूशंस भी वीडियो यूट्यूब पे पड़े हुए हैं, उन्हें आप फॉलो कर सकते हैं। प्लेलिस्ट बनी हुई है NTPC फ्री तैयारी, उसमें आप जाके पूरा देख सकते हैं। सॉल्यूशन से आपको ये बेनिफिट मिलता है कि रिपीटेड क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को सॉल्व करते रहना है, क्योंकि प्रीवियस ईयर का बहुत बड़ा रोल होता है रेलवे में, तो उसको सॉल्व करते रहना है। और मैं बता दूं कि मॉक टेस्ट डेली बेसिस पे आपको मॉक टेस्ट दे के ही जाना है, क्योंकि तभी आपको एग्जैक्ट टाइम का पता चल पाएगा। राइट टाइम में आप पेपर कैसे कर सकते हैं वो आपको बढ़िया से बेनिफिट दिलाता है मॉक टेस्ट, ठीक है।
तो मॉक टेस्ट डेली बेसिस पे देते रहना है, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करते रहना है और हाँ, राउंड फिगर में पेपर को सॉल्व करना है। जितने क्वेश्चंस आपको पहले आ रहे हैं उन्हें सॉल्व कर लेना है। उसके बाद थोड़ा जो लेंदी क्वेश्चंस है उन्हें छुएं, ठीक है। लेंदी क्वेश्चंस में ये होता है, कई बार ये होता है कि एक्स्ट्रा टाइम लग जाता है। बड़ा सा पेपर दिया चार टाइप का, उसे पढ़ना है, उसके बाद उसका राइट आंसर एक लाइन में आ जाएगा। लेकिन कई बार ये होता है कि लेंदी क्वेश्चंस आपको फंसा देता है और आपका पाँच सात मिनट नाजायज़ ले जाता है और एक नंबर का क्वेश्चंस होता है। कई लोग उसे भी गलत कर जाते हैं, तो इसलिए उनसे बचना है। और अच्छे से तैयारी का मतलब ये है कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस खूब सॉल्व करें, मॉक टेस्ट डेली बेसिस पे देते रहें, साथ ही साथ जो फेज़ वन का पेपर हुआ है उसे सॉल्व करके ही जाएं, क्योंकि उससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। प्रीवियस ईयर का रोल बहुत बड़ा होता है यहाँ पे। तो इन सारी बातों का अगर ध्यान रखेंगे तो आपका पेपर आज से बहुत अच्छा होने वाला है। फ़ेज़ टू हो, फ़ेज़ थ्री हो, फ़ेज़ फोर हो, कोई भी फेज़ हो, उसमें आपको बेनिफिट्स ज़रूर मिलेगा, ठीक है। तो अभी से इन बातों का ध्यान रखें, गांठ बांध लें कि हाँ, पहले तो प्रीवियस ईयर सॉल्व करके जाना है, फिर पहले वाले जो फेज़ कंप्लीट हुए हैं उनके पेपर्स को सॉल्व करके जाना है, साथ ही साथ मॉक टेस्ट डेली बेसिस पे देना है, देते रहना है। मॉक टेस्ट आपको टाइम मैनेजमेंट का तरीका सिखा देता है, ठीक है। नब्बे मिनट में सौ क्वेश्चंस आ रहे हैं तो किस बेसिस पे हमें सौ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं या फिर सौ नहीं अटेम्प्ट करने हैं तो अस्सी, पचासी, सत्तर, पचहत्तर। और ख़ास बात ये कि शिफ्ट वन और शिफ्ट टू, कई बार आपने देखा शिफ्ट वन और शिफ्ट टू, इसमें क्या हुआ है, कुछ लोग नब्बे मिनट में, नब्बे मिनट में पैंतालीस से अड़तालीस क्वेश्चंस कर पा रहे हैं और कुछ लोग नब्बे मिनट में वो पहले से टारगेट बना के जाते हैं कि हमें नब्बे प्लस क्वेश्चंस करके ही आना है। ऐसी विचारधारा बिल्कुल त्याग दीजिए, अपने शिफ्ट के हिसाब से पेपर करिएगा। अगर आपका शिफ्ट थोड़ा सा टफ लग रहा है आप, तो टफ क्वेश्चंस को माइनस मार्किंग से बचने के लिए आपको अच्छे से सॉल्व करना है। कहने का तात्पर्य ये है कि अगर आपको क्वेश्चंस आ रहा है तभी आप सॉल्व करिए, ये टारगेट बना के बिल्कुल मत जाइएगा कि हमें आज नब्बे क्वेश्चंस करने ही करने हैं। ज़्यादा क्वेश्चंस करने में भी आपको हानि है, ठीक है। हानि का मतलब ये है माइनस मार्किंग से आपके जो एग्जैक्ट रियल नंबर मिल रहे हैं वो भी घट जाएंगे, इसलिए इससे बचना है। शिफ्ट वन अड़तालीस, शिफ्ट टू नब्बे, इसका कोई मतलब नहीं है। अगर आप पचपन से साठ प्रश्न कर पाते हैं और एग्जैक्ट हैं तो आपको तुक्का मारने की भी आवश्यकता नहीं है। साठ प्रश्न बहुत हो गया यार, साठ अगर आपके सही जा रहे हैं तो बीस नंबर आपको नॉर्मलाइजेशन में मिल जाएगा, अस्सी बयासी हो गया, कट ऑफ इससे हाई कहीं नहीं जाना है। तो इसलिए एग्जैक्ट क्वेश्चंस करने की कोशिश करिए। हाँ, तुक्का अगर लगाना ही है, चार ऑप्शंस होते हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। पहले आपको ये कंफर्म कर लेना है कि कौन-कौन से ऑप्शन आपको एकदम गलत दिख रहे हैं, उन्हें पहले काट दीजिए।
उसके बाद जो दो ऑप्शंस बचते हैं, इसमें पचास परसेंट के चांसेस हो जाते हैं। इसमें आप तुक्का लगा सकते हैं, इसमें आपको बेनिफिट्स भी है, लेकिन अगर वन बाई फोर में कहा जाए तुक्का लगाने को तो आपको बिल्कुल गलत डिसीजन है, ऐसा बिल्कुल मत करना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपको बिल्कुल माइनस मार्किंग की ओर ले जाएगा। पच्चीस परसेंट का चांसेस बहुत कम हो जाता है, जबकि पचास परसेंट का चांस सही होने का बहुत बढ़िया है। इसलिए तुक्का भी लगाएं तो थोड़ा दिमाग रख के ही लगाएं, ऐसे नहीं कि हमें नब्बे क्वेश्चंस करना है इसलिए तुक्का ही बहुत ज़रूरी है। तो बच के रहें, डेली मॉक टेस्ट दें, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करें, फेज़ वन का पेपर कंप्लीट हुआ है उसे सॉल्व करें और नियमित प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस बहुत बड़ी उपलब्धि है, ध्यान रखना है। टाइम मैनेजमेंट आपको वही सिखाता है, मॉक टेस्ट और डेली बेसिस पे प्रैक्टिस। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में, तब तक के लिए जय हिंद।